हेलो दोस्तों, मैं हूं ऋषिकेश और आप देख रहे हैं Sports Kop. और आज इस video में मैं आपसे बात करने वाला हूं IPL 2024 के मुकाबले की, जो कि खेला जाएगा Chennai Super Kings versus Sunrisers Hyderabad के बीच में Hyderabad के राजीव गांधी इंटरनेशनल स्टेडियम के अंदर 5 April को शाम के साढ़े सात बजे से। और इस मुकाबले का लाइव टेलीकास्ट होने वाला है Star Sports नेटवर्क और Jio Cinema के ऊपर। अगर मैं आपसे बात करता हूं पिच रिपोर्ट के बारे में, तो हम सभी ने देखा था पिछले मुकाबले में सारे रिकॉर्ड्स टूट गए थे Hyderabad के अंदर। तो फिर एक बार एक बहुत ही कमाल का बैटिंग ट्रैक होगा और दोनों टीमें इस मुकाबले के अंदर ना बड़े रन्स बनाना चाहेंगी। सबसे पहले मैं आपसे बात करता हूं होम टीम Sunrisers Hyderabad के बारे में, जो कि अपने तीन में से दो मुकाबले हार चुकी है और टीम इस मुकाबले के अंदर वापसी करना चाहेगी। अब ये बात तो सीधी सी है कि Hyderabad की बल्लेबाजी इस टीम की बहुत बड़ी स्ट्रेंथ है। ट्रेविस हेड अच्छी शुरुआत दे रहे हैं इस टीम को। पिछले मुकाबले के अंदर भले कोई वो बड़ी पारी ना खेल पाए हों, पर बॉल काफी अच्छे से आ रही है हेड के बल्ले पे। अभिषेक शर्मा ने नंबर तीन के ऊपर काफी कमाल का प्रदर्शन किया, वो भी काफी कमाल के फॉर्म में लग रहे हैं। देखते हैं इस मुकाबले के अंदर वो क्या करेंगे। और हेनरिक क्लासन के बारे में तो जितनी बातें करो उतनी कम है। हेनरिक क्लासन मेरे हिसाब से आज के टाइम पे टी ट्वेंटी फॉर्मेट के दुनिया के नंबर एक बल्लेबाज हैं। तो बैटिंग में इस टीम के पास ऐसे प्लेयर है ना कि ये टीम दो सौ रन आराम से बना सकती है, बस इन सबको बड़ी पारी खेलनी पड़ेगी। हालांकि मयंक अग्रवाल ने मुझे काफी डिसअपॉइंट किया, अब तक तीनों मुकाबलों के अंदर फ्लॉप रहे हैं वो। देखने वाली बात होगी इस मुकाबले के अंदर वो क्या करेंगे, क्योंकि राहुल त्रिपाठी बेंच पर बैठे हैं, मयंक को ज्यादा मौके नहीं मिलने वाले। पर दिक्कत आती है इस टीम की गेंदबाजी में, खासकर इस टीम के पास ना कोई स्पिनर नहीं है। मयंक मार्कंडे इनके इकलौते स्पिनर, जो कि मेन मैं लेग स्पिनर बता रहा हूं, पर वो इस साल कुछ खास कर नहीं पा रही है। मुझे एक बड़ी दिक्कत लगती है। एक अच्छा विकेट टेकिंग स्पिनर होना ना किसी भी टीम के लिए काफी इंपॉर्टेंट होता है। तेज गेंदबाजी में भुवनेश्वर कुमार बॉल को स्विंग कराने पर वो विकेट्स नहीं निकाल पा रहे, भुवनेश्वर को विकेट निकालने पड़ेंगे। फिर पैट कमिंस भी है, जयदेव उनादकट भी है, आपको उतनी कोई कमी दिखाई नहीं देती इस टीम के अंदर, पर बैटिंग इस टीम की काफी स्ट्रांग है। अगर गेंदबाजों ने स्टेप अप कर लिया तो Hyderabad की टीम इस मुकाबले में अच्छा जरूर से कर सकती है। इनके लिए इस मुकाबले में ओपन कर सकते हैं मयंक अग्रवाल और ट्रेविस हेड। नंबर तीन पे अभिषेक शर्मा, नंबर चार पे एडन मार्करम, नंबर पांच पे हेनरिक क्लासेन, नंबर छह पे अब्दुल समद, नंबर सात पे आएंगे आपके शहबाज अहमद, फिर पैट कमिंस, भुवनेश्वर कुमार, मयंक मार्कंडे और जयदेव उनादकट। तो ये टीम हो सकती है इस मुकाबले में Hyderabad की, और वॉशिंगटन सुंदर को एज एन इंपैक्ट प्लेयर खेलने का मौका मिल सकता है। अब मैं आपसे बात करता हूं Chennai Super Kings के बारे में। तो चेन्नई की टीम को लगातार दो मुकाबले जीतने के बाद पिछले मुकाबले में एक हार झेलनी पड़ी, लेकिन सबसे बड़ा पॉजिटिव था पिछले मुकाबले में महेंद्र सिंह धोनी की बल्लेबाजी। एम एस धोनी ने बता दिया कि अभी भी वो अच्छी बल्लेबाजी कर सकते हैं, इसलिए मुझे समझ नहीं आ रहा वो नंबर आठ पे क्यों खेल रहे, कम से कम उनको छह या सात पे खेलना चाहिए, पर मेरे हिसाब से वो आठ के ऊपर ही खेलेंगे। अजिंक्य रहाणे ने काफी अच्छा प्रदर्शन किया था पिछले मुकाबले के अंदर भी, तेज खेल रहे रहाणे।
देखने वाली बात होगी इस मुकाबले में वो क्या करके दिखाएंगे। और रचिन रविंद्रा भले पिछले मुकाबले के अंदर फ्लॉप हो गए हों, लेकिन ओपन करते हुए रविंद्रा इस टीम के बहुत बड़े प्लेयर हैं। फिर इस टीम के पास ऋतुराज गायकवाड़ का ऑप्शन है, डेरिल मिचेल का ऑप्शन है, समीर रिजवी का ऑप्शन है, तो बल्लेबाजी मेरे हिसाब से इस टीम की काफी सॉर्टेड है। भले पिछले मुकाबले में जो हुआ वो हो गया, लेकिन बैटिंग में मुझे कोई दिक्कत दिखाई नहीं देती। गेंदबाजी मतलब मुझे थोड़ी बहुत पैची लगती है इस मुकाबले में। मुस्तफिजुर रहमान शायद ना खेल पाए, वो बांग्लादेश गए हुए अपने वीजा इश्यूज की वजह से, तो हो सकता है रहमान इस मुकाबले में ना खेले। दीपक चहर को स्टार्टिंग में विकेट्स निकालने पड़ेंगे, बॉल को स्विंग कराते हैं दीपक चहर, अगर उनको विकेट मिलेंगे तो चेन्नई अच्छा करेगी। फिर बाकी गेंदबाजी में मथीशा पथिराना है, तुषार देशपांडे है, रविंद्र जडेजा है, तो चेन्नई में ऐसी कोई दिक्कत की बात लगती नहीं है मुझे। देखने वाली बात होगी इस मुकाबले के अंदर चेन्नई कैसा करके बताएगी। अगर मैं बात करता हूं Playing 11 के बारे में, तो इनके लिए ओपन कर सकते हैं रचिन रविंद्र और ऋतुराज गायकवाड़। नंबर तीन पर अजिंक्य रहाणे, नंबर चार पर शिवम दुबे, नंबर पांच पर डेरिल मिचेल, नंबर छह पे समीर रिजवी, नंबर सात पे महेंद्र सिंह धोनी, फिर रविंद्र जडेजा, दीपक चहर, तुषार देशपांडे और मथीशा पथिराना। अब इंपैक्ट प्लेयर कौन खेलेगा देखना पड़ेगा। शार्दुल ठाकुर का ऑप्शन है, मोइन अली का ऑप्शन है, या फिर अगर मुस्तफिजुर रहे तो वो भी इंपैक्ट प्लेयर बन सकते हैं। आप कमेंट करके बताइए कि मुकाबला कौन सी टीम जीतने वाली है। मुझे पता नहीं क्यों फीलिंग आ रही है इस मुकाबले में जीत मिलेगी Sunrisers Hyderabad की टीम को। उम्मीद करता हूं video आपको अच्छी लगी होगी, लगी तो लाइक कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिए चैनल को इस तरह वीडियोस देखने के लिए। मुलाकात होगी आपसे अगले video में, और याद रखिएगा Sports नहीं तो कुछ नहीं।